हेलो बच्चों तो चलो सुनते हैं एक मज़ेदार कहानी। बहुत साल पहले रामपुर गाँव में एक परिवार रहता था। परिवार में माता पिता, दादा, दादी जी, आठ साल का राजू और सात साल की रानी भी रहती थी। दोनों बहुत शरारती थे। एक दिन दोनों अपने कमरे में बैठे होमवर्क कर रहे थे। तभी रानी अपने भैया से कहती है, मेरा होमवर्क करने का बिल्कुल भी मन नहीं है। काश हम कल स्कूल की छुट्टी कर पाते। तभी राजू रानी के कान में कुछ कहता है और कहता है, मेरे पास एक आइडिया है, देखो मैं क्या करता हूँ। और फिर दौड़ता हुआ अपने माँ के पास चला जाता है और कहता है, रानी को बहुत तेज़ से बुखार आया है माँ। उसी टाइम पे रानी अपने कमरे में एक कंबल ओढ़े बैठी थी। जैसे ही उसकी माँ और राजू कमरे में आते हैं तो रानी जल्दी से कंबल को हटा देती है। माँ रानी को हाथ लगाकर देखती है तो भारी कंबल ओढ़ने की वजह से रानी का शरीर गर्म हो जाता है। तभी रानी की माँ उसे जल्दी से एक दवाई देती है और पीने के लिए कहती है और कहती है कि इस दवाई के पीने से तुम जल्दी से ठीक हो जाओगी। माँ कमरे से बाहर जाने के बाद रानी राजू से कहती है, भैया, यह दवाई तो बहुत कड़वी है। तब राजू कहता है, कोई बात नहीं रानी, इस दवाई की वजह से हमारी स्कूल की छुट्टी तो हो गई। और दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। लेकिन इस बार उनकी यह शरारत बहुत बड़ी परेशानी खड़ी करने वाली थी। अगले दिन बिना किसी बीमारी के वजह से दवाई खाने की वजह से रानी को पेट दर्द करने लगा था। यह बात रानी अपने भैया राजू को बताती है। तो राजू कहता है, कोई बात नहीं, मेरे पास इसका भी इलाज है। राजू अपने दादाजी के कमरे में जाता है और दादाजी के दवाई के डिब्बे में से एक नीले रंग की दवाई लेकर रानी के पास वापस जाता है और रानी को यह दवाई देकर पीने के लिए कहता है और कहता है कि कुछ दिन पहले दादाजी को भी पेट दर्द था तो दादाजी ने भी यही दवाई खाई थी। तभी रानी तुरंत यह दवाई खा लेती है और उसके बाद थोड़ी देरी के बाद उसका पेट दर्द और बढ़ जाता है। यह देखकर राजू फिर से दादाजी के पास कमरे में जाता है और दूसरी पेट दर्द की दवा लेकर रानी के पास वापस आता है और यह दवाई खाने के लिए कहता है। रानी फिर से यह दवाई खा लेती है और फिर से इस दवाई को खाने के बाद रानी का पेट दर्द और ज़ोरों से बढ़ने लगता है और रानी ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। रानी को रोता देख राजू को अपनी गलती का एहसास होता है और वह भी ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है और रानी से कहता है, मुझे तुम्हारी बीमारी का बहाना नहीं बनाना चाहिए था और बिना सोचे समझे तुम्हें दवाई भी खाने के लिए नहीं देनी चाहिए थी। मेरे इस गलती की वजह से तुम बीमार हो गई। दोनों बच्चों की रोने की आवाज़ सुनकर देख दादाजी बच्चों के कमरे में चले आते हैं और दोनों बच्चों से पूछते हैं, क्या हुआ, तुम दोनों क्यों रो रहे हो? तो राजू सारी सच्चाई रोते रोते दादाजी को बताता है। तब दादाजी बच्चों को समझाते हुए कहते हैं, बच्चों, हमें दवाइयों से खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि दवाइयाँ बीमार होने पर खाई जाती है और बिना किसी बीमारी की वजह से इसे खाया जाए तो शरीर को नुकसान कर सकती है और हम बीमार पड़ सकते हैं। और एक बात, अगर बीमार हो तो डॉक्टर की सलाह के बिना हमें कोई भी दवाई नहीं खानी चाहिए। तब दोनों बच्चे दादाजी से कहते हैं, दादाजी, हम ऐसी गलती फिर से नहीं करेंगे और हमेशा ध्यान रखेंगे और डॉक्टर की सलाह के बिना तो हम कोई भी दवाई नहीं खाएंगे और दवाइयों से खेलेंगे भी नहीं, क्योंकि दवाइयाँ बीमार होने पर ही खाई जाती है। इसके बाद दादाजी डॉक्टर को फ़ोन लगाते हैं। डॉक्टर रानी की ठीक से जांच करते हैं और उसे दवाई देते हैं और जिससे वह जल्दी से ठीक हो जाती है। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें बिना किसी बीमारी की वजह से दवाइयाँ नहीं खानी है और कभी भी दवाइयों के साथ मस्ती नहीं करनी है और अगर बीमार हो तो डॉक्टर की सलाह से दवाइयाँ खानी है ताकि हम जल्दी से ठीक हो सके।